गाइस तो स्वागत है फिर से RKLONGElectronic की एक और नई वीडियो में। गाइस तो आज की इस वीडियो का टॉपिक है हमारा कि मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारा थ्री फेस वेल्डिंग सेट होता है उसकी वेल्डिंग जो है हम किस मतलब रॉड से करते हैं और जो उसके ऊपर वो आ जाता है जैसे कि फ्लक्स आ जाते हैं वो क्यों मतलब उसको क्यों साफ़ करना पड़ता है। तो ये देख सकते हो ये हम धंधा बना रहे हैं तो इसके ऊपर हम जो है कि ये इलेक्ट्रो रॉड से जो है वेल्डिंग करते जा रहे हैं। ये आर्क वेल्डिंग है और ये रॉड है हमारी दस नंबर और इसके ऊपर जो ये मसाला लगाता है फ्लक्स होता है, इसके अंदर इलेक्ट्रो रॉड होती है, ठीक है गाइस। तो ये देखो होल्डर में फिट इस तरीके से हो जाती है और जब हम इसको जो है करते हैं यहाँ पे तो ये जो है बिल्कुल पिघलती जाती है, ठीक है गाइस। तो इसका पूरा सेटअप देख लो आप एक बारी। पहले हमने इसको पीछे से ऑन किया, ठीक है गाइस। तो फिर यहाँ पे आप देख सकते हो एक करंट के लिए दिया हुआ है और एक आर्क फोर्स के लिए दिया है एडजस्टेबल, ठीक है गाइस। तो ये हमारा MMA .330 का जो है INVERTER DC WELDING सेट है, IGBT सेट है, बहुत ही अच्छा है, ठीक है, हेल्प है, ये बहुत अच्छा सेट होता है। तो इसमें एक कूलिंग के लिए फ़ैन दिया गया, जस्ट फ़ैन बैक साइड पर, और ठीक है गाइस। तो इसका CONNECTION किस तरीके से होते हैं वो भी मैं बताता हूँ। आपने सिर्फ इसका three phase R Y B connect कर कर और एम सी बी जोड़ देना है, जुड़ा होता है, ठीक है गाइस। तो ये देख सकते हो वेल्डिंग, ये जो है ऊपर जो है फ्लक्स जम जाता है, उसको जो है किसी भी नुकीली चीज़ से उतारना पड़ता है, फिर ही उसके ऊपर दोबारा से वेल्डिंग होती है। अगर आप इसी के ऊपर वेल्डिंग करोगे तो वो वेल्डिंग की जो है पकड़ नहीं बनेगी। तो इसको जब ये वेल्डिंग होगी तो इसके ऊपर जो फ्लक्स आएगी उसको उतारना पड़ता है। क्यों? क्योंकि जब ऑक्सीजन के कांटेक्ट में ये जो है वेल्डिंग रॉड आती है, इलेक्ट्रो रॉड, तो उसके ऊपर एक फ्लक्स जम जाती है, ठीक है। तो मगर जो हमारी वो होती है दूसरी वेल्डिंग होती है मिग वेल्डिंग, उसमें तो हमने सी ओ टू लगाया होता है तो उसमें ये प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती है, ठीक है गाइस। तो ये हमारा हो गया कि वेल्डिंग। तो मैं दिखाता हूँ CONNECTION. जो हमारा होल्डर होगा, होल्डर को हमने जो है कि प्लस पे जोड़ देना है और जो हमारा वो होगा जो मतलब कि अर्थ होगी वो हमने माइनस पे जोड़ देना है, ठीक है गाइस। तो ये देख सकते हो हमारा अर्थ जो है माइनस पे जुड़ा था और जो हमारा होल्डर है वो प्लस पे। आई होप कि ये जानकारी आपको अच्छा लगी होगी।